चंद्रयान थ्री के सक्सेसफुली लैंडिंग के बाद हमारा दूसरा मिशन जा रहा है सन की स्टडी करने के लिए, जिसका नाम है Aditya L1. जी हाँ, पंद्रह लाख किलोमीटर की दूरी का डिस्टेंस कवर करके दो सितंबर को ये मिशन भेजा जाएगा सतीश धवन स्पेस सेंटर से पीएसएलवी रॉकेट का यूज करके। इसे सूर्य की हेलो ऑर्बिट में स्थित किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम जानते हैं कि आखिर Aditya L1 क्यों भेजा जा रहा है, इसका क्या पर्पज है। Aditya L1 की जब हम बात करते हैं, ये हमारा मिशन सूर्य की नज़दीक से स्टडी करने के लिए भेजा जा रहा है। इसमें सन की स्टडी की जाएगी, लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं सन के पास में ग्रेविटी होती है और ग्रेविटी से ये सभी चीज़ों को, जो एस्टेरॉइड्स हैं चाहे प्लैनेट्स हैं, अपनी ओर खींचने की कोशिश करता है। अब ग्रेविटी की वजह से हमारा जो ये सैटेलाइट है एक ऐसे पॉइंट पर भेजा जा रहा है, उसे एक ऐसे पॉइंट पर सेट किया जाएगा जहां पर ये ग्रेविटी की वजह से मूव ना कर सके, और उसी पॉइंट को नाम दिया गया है L1। तो जानते हैं आखिर ये L1 है क्या। आप यहाँ पर देख रहे होंगे सन के आसपास में पांच पॉइंट्स हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है यहाँ पे L1, ये अर्थ और सन के बीच में एक ऐसा पॉइंट है जहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स आपको इक्वल मिलेगा। यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर है, जिसकी वजह से हमारा जो सैटेलाइट है, जो मिशन है, उसको यहाँ पे स्थिर किया जाएगा। वो ग्रेविटी की वजह से इधर उधर मूव नहीं करेगा और ये पाँच साल इसकी वैलिडिटी रहेगी, पाँच साल इसकी लाइफ रहेगी, पाँच साल तक ये अध्ययन करेगा। अब बात ये आती है कि आखिर ये किन चीज़ों की स्टडी करने वाला है, तो चलिए जानते हैं किन किन चीज़ों की यहाँ पे स्टडी की जाएगी। सन के एटमॉस्फेयर, जो सूर्य का वायुमंडल है, इसमें क्या-क्या बदलाव होते हैं और इनके बदलाव की वजह से बाकी ग्रहों पे क्या प्रभाव पड़ता है। सन के एटमॉस्फेयर में चेंजेस, बदलाव की वजह से पृथ्वी पर क्या-क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस चीज की जानकारी इसरो तक पहुंचाई जाएगी इस सैटेलाइट के माध्यम से। दूसरा, कोरोनल मास इजेक्शन, जो सन की सतह पे, सन की सरफेस पर बहुत ज़्यादा विस्फोट होते हैं, तो वहाँ पे जो ये विस्फोटक एक्टिविटीज़ होती हैं, इन चीज़ों की भी स्टडी की जाएगी कि उनका बाकी ग्रहों पे क्या इफेक्ट पड़ सकता है। सोलर एमिशन की स्टडी की जाएगी, सोलर विंड्स हो गए, फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और कोरोना, ये बाहरी जो है लेयर्स होती है, फोटोस्फीयर एंड क्रोमोस्फीयर जो होती है, बाहरी लेयर्स, इनकी स्टडी की जाएगी। तो इन सारी चीज़ों की स्टडी करने के लिए इस मिशन को भेजा जा रहा है। ये भारत का पहला सन का मिशन है जो सन की स्टडी करने के लिए भेजा जा रहा है। इसमें कुल सात पेलोड्स साथ में भेजे जाएंगे। ये पेलोड्स कौन-कौन से होंगे ये देखिए।
Visible emission line coronagraph VELC, ये सबसे इंपॉर्टेंट होगा, यहाँ से आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन बन सकता है। इसके अलावा बाकी छह पेलोड्स और भी हैं, कुल मिला के सात पेलोड्स हैं जो यहाँ पर भेजे जाएंगे। तो यहाँ पे जो हमारा मिशन भेजा जा रहा है इसका मेन काम क्या है, 24 आवर्स सन की इमेजिंग करना। ये 24 घंटे सन की इमेजिंग करेगा और इसमें होने वाले सभी बदलाव की जानकारी इसरो को देगा। अगर ये सक्सेसफुल होता है तो इससे हमें पृथ्वी पर जो भी सन के प्रभाव पड़ते हैं उसकी सारी जानकारी मिल जाएगी और आने वाली बहुत सारी चीज़ें, या आप कह सकते हो आने वाली जो भी मुसीबतें होंगी या फिर आने वाली अच्छी बुरी जो भी चीज़ें होंगी उसकी जानकारी हमें पहले से मिल जाएगी। तो हम सभी कामना करते हैं कि इसरो का ये दूसरा मिशन, यानी कि चंद्रमा थ्री के बाद दूसरा, मैं इस साल की बात कर रही हूँ, वैसे तो इसरो के बहुत सारे मिशन हैं जो सक्सेसफुली हो चुके हैं ऑलरेडी, लेकिन चंद्रयान थ्री के बाद लगातार एक और मिशन अगर सफल होता है तो ये हम सभी के लिए बहुत ही गर्व की बात होगी। तो हम सभी मिलकर शुभकामनाएं देते हैं इसरो को। दो सितंबर का इंतजार करते हैं, दो सितंबर को इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बन सकते हैं, वो इस वीडियो में कुछ कवर मैंने कर दिया है। बाकी ये वीडियो सिर्फ जानकारी देने के लिए थी कि क्यों इसको लॉन्च किया जा रहा है। एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से जो क्वेश्चंस बनेंगे इसके लिए मैं क्विज फॉर्मेट में क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेकर आऊंगी, लेकिन दो सितंबर को नई जानकारी के साथ में जब इसे लॉन्च किया जाएगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ, आप सभी को happy Rakshabandhan. Thank you so much, have a good day, bye bye.